अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बनाएंगे chicken yakhni pulao. आइए देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या चाहिए। इसके लिए हमने कढ़ाई में वन के जी चिकन डाल लिया है, एक छोटे साइज़ का प्याज, इसके साथ छः से सात जवे लहसुन के डालेंगे, तीन हरी मिर्चें डालेंगे और दो पीस हम अदरक के डालेंगे। एक चम्मच हम इसमें काली मिर्च डालेंगे, एक चम्मच सौंफ डाल लेंगे और एक चम्मच हम ज़ीरा डालेंगे इसमें। एक चाय का चम्मच नमक डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और चार गिलास हम इसमें पानी डाल देंगे। स्पैचुला की मदद से हम इसे मिक्स कर देंगे और आठ मिनट के लिए हम इसे ढक्कन लगा देंगे। आठ मिनट गुजर चुके हैं। देखिए चिकन यखनी बनकर तैयार है। ये देखिए, तो अब हमने इस तरह से चिकन जो है वो बाहर निकाल लेना है। चिकन के पीसेस हम बाहर निकाल लेंगे और पानी को हम छान लेंगे। अब हम अपनी बड़ी सी कढ़ाई में एक कप कुकिंग ऑयल लेंगे। एक बड़े साइज़ की हम इसमें प्याज डाल देंगे। इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये लाइट ब्राउन नहीं हो जाता। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक तेज़ पत्ता, बादियान का फूल, दालचीनी का टुकड़ा और दो बड़ी इलायची। तो देखिए प्याज यहाँ पे लाइट ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो एक खूबसूरत सा रेड कलर का टमाटर डाल देंगे हम। तो यहाँ पे हम इस मसाले को पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए बुनाई माशाल्लाह से बहुत अच्छी तरह से हो चुकी है। एक चम्मच जाएगा लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे, एक चम्मच काली मिर्च डालेंगे, एक चम्मच हम कूटा हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे, एक चम्मच सूखा धनिया डालेंगे। अब इन मसालों को हम कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन दबाएंगे तो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है। जो हमने चिकन यखनी से निकाला था अब हम वो इसमें डाल देंगे। अब हम चिकन को यहाँ पे अच्छी तरह से भून लेंगे क्योंकि चिकन की भुनाई बहुत ज़रूरी है। और हम चिकन को बहुत आराम से हिलाएंगे क्योंकि चिकन पहले भी पका हुआ था तो इसमें चिकन टूट भी सकता है।
अब जो यखनी हमने निकाली थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और हमने यहाँ पे टोटल चार गिलास पानी लिया है। हमारे जो राइस थे वो थे ढाई गिलास, तो पानी हम लेंगे चार गिलास। अब हम इस पे रख देंगे ढक्कन और अच्छी तरह से इसे बॉयल आने देंगे। यहाँ पे बॉयल आ चुका है। जब पानी में अच्छी तरह से बॉयल आ जाए तब हम इसमें राइस डालेंगे। राइस को हमने भिगो के रखा था 20-25 मिनट पहले अच्छी तरह से धोकर। अब हम इस पे ढक्कन रख देंगे और तब तक पकने देंगे जब तक चावल यखनी को अच्छी तरह से पी नहीं जाते। और ये बहुत अहम बात है कि आपने तब तक दम नहीं लगाना जब तक पानी बिल्कुल कंप्लीट ड्राई नहीं हो जाता। और अब हम इस पे दम लगाएंगे 10 से 12 मिनट। देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। माशाल्लाह से हमारे चावल बहुत अच्छे बनकर तैयार हुए हैं।